नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। एक मेल हथेली है और आपकी हथेली का आकार यहाँ पे आयताकार दिखाई दे रहा है। निश्चित रूप से एक दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व आपका है, एक एनालिटिकल स्वभाव आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है और जो भी कार्य करते हैं, जिस भी क्षेत्र में होंगे, मस्तिष्क का प्रयोग, अपनी बुद्धि चातुर्य का प्रयोग करते ही करते हैं, दिमागी काम करेंगे। आने वाले समय में दिमागी काम ज़्यादा करेंगे और उसका फायदा भी आपको जीवन काल में होगा। चाहे परिस्थितियाँ कैसी भी हैं और कैसी भी रहेंगी, लेकिन दिमागी कार्य करेंगे, अपने दिमाग का पूरा प्रयोग करेंगे और उसके अनुसार जीवन में बेहतरीन स्थिति हासिल होगी। जैसे जैसे मैच्योर होते जाएंगे, आपका बुद्धि चातुर्य भी मैच्योर होता जाएगा और उसका सही रूप से आप जो है प्रयोग कर पाएंगे। ये आपकी हथेली बता रही है। दूसरी हथेली का जो आकृति के साथ साथ रंगत है, बड़ी खूबसूरत है। आने वाले समय में सौभाग्य दस्तक देता हुआ दिखाई दे रहा है। अपनी जीवन का पूरा लुत्फ उठाएंगे, पूरा आनंद लेंगे, चाहे परिस्थिति संघर्षपूर्ण रहे, चाहे संतोषपूर्ण रहे, लेकिन ऐसा कभी कोई चीज नहीं आएगा जिससे परेशान होने वाली हद से ज़्यादा परेशानी किसी चीज़ में नहीं रहेगी। बहुत ज़्यादा ना रहे, लेकिन बहुत कम भी चीज़ें नहीं रहेंगी। भाग्य साथ देगा। जीवन में कहीं ना कहीं उत्साह बना रहेगा, ऊर्जा बनी रहेगी और जीवन में खुशियां भी बनी रहेगी और स्वास्थ्य भी लगभग आपका ठीक ठाक रहेगा। बहुत बड़ी बीमारी, बहुत बड़ी अड़चन, बहुत बड़ी परेशानी ज़्यादातर नहीं रहेगी। हाँ, जो जीवन में तरक्की है, जन्म स्थान से दूर ही है, जन्म स्थान से दूर तरक्की है और आप अभी जन्म स्थान से दूर होंगे, ये आपकी हथेली दिखाई दे रही है। जीवन में निरंतर उन्नति तो रहेगी, लेकिन साथ साथ में संघर्ष भी उस रूप में रहेगा ही और उतार चढ़ाव रहेगा। कई बार अस्थिरता भी रहेगी जीवन काल के पचासवें वर्ष तक। जीवन काल के इक्यावनवें वर्ष से अस्थायित्व आना शुरू हो जाएगा और जीवन में दो तरफा धन का आगमन होगा। जीवन बहुत सरलतम स्थिति से गुजरेगा। अभी जो समय चल रहा है उस समय की अगर हम बात करें तो कभी ठीक रहेगा, कभी बहुत अच्छा रहेगा, कभी थोड़ा डाउन रहेगा, लेकिन उस रूप में धन का अर्जन, सेविंग जिस रूप में होना चाहिए था अभी नहीं दिखाई दे रहा है। ये हथेली की रेखाएं देख के मैं बताऊंगा।
दूसरी चीज अगर हम देखते हैं, यहाँ पे आपकी जो प्रमुख रेखा है हृदय की लकीर इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है, और यहाँ पे देखिएगा आप यूँ जा रही है ये, और यूँ इसमें एक चिन्ह बन रहा है, साथ साथ में दो रेखाएँ भी इसमें निकल रही हैं हृदय की लकीर पे। और कहाँ जा रही है ये, किसी एक पर्वत पे नहीं जा रही है। आपकी जो हृदय की रेखा है, जो इंडेक्स की फिंगर है, उसके नीचे वाला जो ये भाग है जुपिटर का माउंट, ये आचार्य बृहस्पति जी हैं। हमारी हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य हैं, देवताओं के गुरु हैं, बृहस्पति जी हैं। इसका सीधा सीधा प्रभाव इस रेखा पे पड़ रहा है। दूसरा आपकी ये मिडिल फिंगर है और इसके नीचे का जो ये भाग है ये भाग्य स्थान है। शनि ये हमारे कर्मों को देखता है, हम किस प्रकार के कर्म कर रहे हैं, ये हमें इसी जीवन में उसके अनुसार फल देता है। ये ये नहीं कहता है कि इस जन्म के आपके कर्म हैं वो दूसरे जन्म में काम आएँगे, नहीं, ये ऑन the spot फैसला करने वाला ग्रह है। इसका प्रभाव पड़ रहा है, भाग्य स्थान का प्रभाव पड़ रहा है। दोनों ग्रहों का बलाबल आ रहा है और ये बता रहे हैं कि आप अपने जीवन में बड़े महत्वाकांक्षी हैं। महत्वाकांक्षा आपकी बहुत ज़्यादा है और सदैव जो आपकी सोच रही है और अभी भी जो बनी हुई है वो आगे बढ़ने की रही है और आगे बढ़ने की हो रही है। गुरु का प्रभाव आ रहा है, जिसके प्रभाव के चलते आपकी जो इच्छा है अपने क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठतम स्तर तक पहुँचने की हो रही है, लेकिन वहीं शनि पर्वत का प्रभाव पड़ रहा है, जिसके प्रभाव के चलते आगे बढ़ने के लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़ी, कोई जुगाड़ लगाना पड़े, कैसा भी हो, एन के प्रकार है, जो भी आपसे हो जाए वो आप करेंगे। आपकी हृदय की लकीर यहाँ पे वर्तमान में कह रही है। अब एक चीज ध्यान से देखिएगा, अंत में एक त्रिकोण का चिन्ह या पत्ती का चिन्ह इस पे बन रहा है। ये आपको बेहद न्यायप्रिय बना रहा है और जैसे जैसे ये चिन्ह प्रगाढ़ होता जाएगा, अनुशासित ज्यादा होते जाएँगे। और रहस्यमय विद्याएँ जो हैं, चाहे वो कुंडली है, चाहे ये हस्तरेखा शास्त्र है, समुद्र शास्त्र है, तंत्र शास्त्र है, कोई भी रहस्यमय विद्याएँ हैं, उनकी तरफ आपका आकर्षण भी बढ़ता जाएगा और उसका नॉलेज भी आपको अच्छे रूप में होता जाएगा।
मानी एक तरफ से देखें तो इसका नॉलेज इतना अच्छा होता जाएगा डीपली, आपको उसमें कार्य करने की जरूरत नहीं है, कार्य आप अपने क्षेत्र में करेंगे, लेकिन रहस्यमय विद्याओं की तरफ आकर्षण बढ़ेगा और इसकी नॉलेज आपको बेहतरीन हो जाएगी। एक जैसे कुंडली विशेषज्ञ होता है, एक जैसे हस्तरेखा विशेषज्ञ होता है, उतनी नॉलेज आपको अर्जन हो जाए, अर्जन हो जाएगी। दार्शनिक होंगे और शत्रु कभी परास्त नहीं कर पाएंगे, इसकी तरफ ही इशारा कर रहा है। दूसरी बात, डेफिनेटली मन स्थिति ऐसी भी हो सकती है उम्र बढ़ने के साथ कि आत्म साक्षात्कार की प्राप्ति के लिए बाहर गुरु नहीं ढूंढना पड़ेगा, आत्म साक्षात्कार अंदर ही हो जाएगा और सोच या साइंटिफिक खोज इस तरह रहेगी कि वास्तव में मनुष्य जीवन का सही अर्थ क्या है, हमारा जन्म किस उद्देश्य के लिए हुआ है। अगर इस जीवन में ईश्वर है और ये रेखाएं कुछ बोलती हैं तो किस आधार पे बोलती हैं। जो अध्यात्म है उस डीपली उसमें चले जाएगा और वैज्ञानिक तरीके से उसको समझने की कोशिश करेंगे, उसको समझ पाएंगे। ये आपकी हथेली में ये चिन्ह बता रहा है और निश्चित रूप से इसका ज्ञान आपको बहुत सुंदर तरीके से होगा। धार्मिक भावनाएं हमेशा रहेंगी। अब यहाँ पे जो है दो तीन रेखाएं भी जारी है। आने वाले समय में एक से ज़्यादा रहस्यमय चीज़ों की आपको जो है नॉलेज हो जाएगी अपने आप ही समय आने पर, इस चीज़ की और जो ये इशारा कर रहा है। कहीं ना कहीं एक छोटी सी लाइन इस पे मिल रही है इधर से, अभी पूर्ण नहीं हुई है, बहुत वो है। भगवान नारायण जो वैकुंठ धाम के स्वामी है, नारायण है, भगवान विष्णु है, उनकी कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। जैसे जैसे ये चिन्ह जो है एकदम स्पष्ट शुरू होता जाएगा, वैसे वैसे जीवन में आपकी जो दिव्यता है वो निखर करके आ जाएगी। और देखिएगा <coughs> सॉरी, इस जीवन में धन ही सब कुछ नहीं है। कहीं ना कहीं अगर आपके जीवन में वाक सिद्धि मिल जाए, कल क्या घटित होने वाला है आज आपको पता चल जाए और जीवन में प्रसिद्धि मिलनी शुरू हो जाए एकाएक, तो इससे बड़ी कृपा और कोई नहीं होती। धन तो हाथ का मैल है, धन बहुत बड़ी चीज नहीं है। आप अपने को समझो, आपके ऊपर साक्षात परब्रह्म स्वरूप नारायण की स्वयं कृपा है। अपने को पूर्ण समर्पण कर लो उनके आगे। अब समर्पण का मतलब ये नहीं होता है कि हम डेली दिया जलाएं, हम अगरबत्ती फूकें, हम घंटी बजाएं, बहुत बड़ी यज्ञ करें, बहुत बड़ी माला जाप करें और हमारे पास टाइम नहीं है लेकिन मजबूरी में करें, ये समर्पण नहीं है।
वो दिया जलाते हैं, उसका महत्व बहुत बड़ा है। हम घंटी बजाते हैं, वो नाद का महत्व अपने आप में सर्वोपरि है। शंख क्यों बजाते हैं? उसका साइंटिफिक रीजन है। आज कोरोना काल चल रहा है, लोग कह रहे हैं कि बच्चों से गुब्बारा फुलवाएँ, फेफड़े ठीक रहेंगे। हमारे ऋषि मुनियों ने तो अरबों साल पहले ये चीज़ कह दी थी कि शंख बजाओ, आपके फेफड़े वैसे ही। तो ये लोग कहते हैं कि अब जो है हम पढ़े लिखे, हम गुब्बारा फुलाएँगे, हम कहते हैं हम शंख बजाएँगे, ठीक है ना। तो साइंटिफिक तरीके से आप धर्म को जानेंगे। ईश्वर की आपके ऊपर कृपा बनी हुई है, नारायण की पूर्ण शरणागति चले जाओ। किसी को हाथ दिखाने की, किसी को कुंडली दिखाने की, किसी को भविष्य दिखाने की आपको जरूरत नहीं है। आप स्वयं दूसरों को देख करके ही, उसका हथेली नहीं देखना है, रेखा ही नहीं देखनी है, आपने जो है उनकी कुंडली नहीं देखनी, उसको देखते ही, उसका नाम सुनते ही आप उसके बारे में पूर्ण जो है विस्तार से बता लेंगे, क्या होने वाला है, कैसा है, किस प्रकार से हुआ है, त्रिकाल दृष्टि हो जाएँगे। अगर आपने वैज्ञानिक तरीके से अपनी हथेली में देख जो निशान बन रहे उनको समझ लिया तो मैं इसके लिए आपको जो है ना कुछ नहीं, जो बहुत सरल चीज है ध्यान योग क्रिया, जिसमें आप उस लेवल तक पहुँच जाएँगे वो क्रिया दूँगा। पैसा तो छोड़िएगा, पैसा तो बहुत छोटी चीज है, धन के मामले में चिंता तो बहुत छोटी चीज है, वो चीज प्राप्त होगी पैसा स्वयं चल के आएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा कि कब पैसा आ गया है और कहाँ खर्च करना है। देखिएगा, आप परख लीजिएगा, जीवन में जादू नहीं हो पाएगा तो देखिएगा आप, आपकी हथेली में बहुत बेहतरीन चिन्ह है। बहुत भाग्यशाली पुरुष की हथेली में ऐसे चिन्ह मिलते हैं, थोड़ा कम है, मानी पूर्ण रूप से विकसित नहीं है, होने दीजिएगा ना, पूर्ण समर्पण कर लीजिए, योग ध्यान क्रिया करिएगा ना, अपने आप चीजें होती हैं। अब यहाँ पे देखिएगा, आपकी मस्तिष्क की रेखा इस तरह से आ रही है, एकदम स्पष्ट है, आप खुद देखिएगा, एकदम स्पष्ट है, कोई रेखा काट नहीं रही है, कहीं पे छूट नहीं रही है, कहीं पे तिल नहीं है। क्या है आपका बौद्धिक स्तर अत्यंत श्रेष्ठ है, आपकी सोचने की क्षमता गजब की है, विवेकवान व्यक्ति हैं, हर समय कुछ न कुछ सकारात्मक सोचते रहते हैं और जिस भी क्षेत्र में काम करेंगे मस्तिष्क का प्रयोग बहुत ज़्यादा करेंगे, क्रिएटिव ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि कल्पना के ग्रह की तरफ जो है ये इशारा ले रहा है, कर्व ले रहा है, क्रिएटिव है, बौद्धिक क्षमता सर्वोपरि है। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ से एक रेखा निकल करके सूर्य की तरफ बढ़ रही है, ठीक है ना। ये रेखा जीवन काल के अड़तालीसवें वर्ष से लेके चौवनवें वर्ष के बीच में फल देगी। क्या होगा? राहु जो है सूर्य से मिलन कर रहा है अड़तालीसवें से लेके चौवन के बीच में सूर्य से मिलन कर रहा है, सूर्य के गुणों में वृद्धि कर रहा है। क्या होगा? यश की प्राप्ति होगी, मान सम्मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी और कहीं ना कहीं सरकार द्वारा लाभ की प्राप्ति होगी। साथ में अगर आप देखें, एक यहां से निकल करके इस तरह से जाती हुई बुध की तरफ जा रही है। अगर ध्यान से आप देखेंगे, ये रेखा यहां से आ रही है, ये ये बुध की तरफ जा रही है। ये जीवन काल के पैंतालीसवें वर्ष से राहु बुध से युक्ति बना रहा है। जीवन काल के पैंतालीसवें वर्ष में राहु बुध से युक्ति बना रहा है और जब राहु बुध से युक्ति बनाता है तो बुध के गुणों में वृद्धि करता है। क्या होगा? अगर व्यापार कर रहे होंगे तो व्यापार में अपार सफलता दिलाएगा या किसी वैज्ञानिक सफलता में ये सहयोग करेगी। और यही राहु रेखा जीवन में दो तरफा इनकम भी पैंतालीसवें वर्ष से कहीं ना कहीं आपको दिलाएगी। और ये भाग्य रेखा तो आपके इक्यावनवें वर्ष से जो है स्पष्ट अवस्था में है। तो भाग्य रेखा इक्यावनवें वर्ष से है तो पैंतालीसवें वर्ष से कम मात्रा में, लेकिन इक्यावनवें वर्ष से बड़ी मात्रा में डेफिनेटली एक जॉब होगा, दूसरा बिजनेस होगा, या दो अलग अलग इनकम सोर्स आपके जीवन में आने वाले हैं। एक डायरेक्ट इनकम, एक पैसिव इनकम, यानी एक मुख्य स्रोत और दूसरी कम मेहनत वाली इनकम आपके जीवन में आने वाली है। इस बात की और ये संकेत कर रहा है। साथ साथ में आप देख रहे हैं यहां से निकल करके कुछ रेखाएं बुध की तरफ बढ़ रही हैं। ये आपके अंदर व्यापारिक गुणों में वृद्धि कर रहे हैं, व्यापार नहीं दे रहे हैं लेकिन व्यापारिक गुणों में बहुत बड़ी वृद्धि करते हुए यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब थोड़ा दूसरी तरफ चले, एक रेखा यहाँ से निकल करके भी बढ़ रही है। जैसे जैसे ये स्पष्ट होती जाएगी, सुंदर होती जाएगी, वैसे वैसे आपकी जो है तरक्की का क्षेत्र में वृद्धि होगी, उन्नति बहुत विस्तृत होती जाएगी। ये यहाँ पे बताती हुई नजर आ रही है।
जीवन की रेखा आपकी इस तरह से आ रही है, केतु की तरफ जा रही है भाई। देखिएगा, मैंने स्पष्ट तरीके से जो जीवन की रेखा इस प्रकार से देखी है। एक तो ऐसे व्यक्ति की जो उन्नति होती है, उन्नति ऐसा व्यक्ति कर पाता है, अपने जीवन स्थान से, जो जन्म स्थान से दूर करता है, और विदेश में हो तो ज़्यादा तरक्की ऐसा व्यक्ति करता है जन्म स्थान के मुकाबले। लेकिन निरंतर उन्नति करने के बावजूद भी मानी उतार चढ़ाव देखने पड़ते हैं, संघर्ष भी देखना पड़ता है, कई बार अस्थिरता का सामना भी करना पड़ता है। भले ही उस स्थिति तक पहुंच जाता है लेकिन करना पड़ता है। हाँ, कर्म ऐसा करता है ऐसा व्यक्ति कि एक सिद्ध जन की तरह, एक बहुत बड़े संत महात्मा सिद्ध पुरुष की तरह मोक्ष की, परिनिर्माण की और मुक्ति की प्राप्ति ऐसा व्यक्ति कर लेता है। यही आपके कर्मों को ये रेखा बता रही है। करियर और धन की रेखा इस तरह से जारी है, एकाएक इसमें समाहित हो रही, फिर जारी है, इसमें समाहित हो रही है यहाँ पे, फिर आगे दो रेखाएं बढ़ रही हैं, ठीक है ना। करियर और धन के मामले में जीवन काल के पचासवें वर्ष तक बहुत बड़ा अस्थायित्व तो नहीं है, मानी परेशान होने वाली कोई चीज नहीं रहेगी, कोई काम रुकेगा ही नहीं। कोई काम अगर आ गया, ईश्वर की ऐसी कृपा रहेगी कि वो काम चल पाएगा, लेकिन बहुत बड़े मात्रा में स्टोर नहीं कर पाएंगे, अस्थायित्व तो नहीं ला पाएंगे। लेकिन पचासवें वर्ष के बाद जब चीज़ें ज़्यादातर जीवन काल में क्या होती हैं कि नहीं आती हैं सोर्स, लेकिन आपके जीवन में उसके बाद बहुत अच्छे सोर्स आ रहे हैं, अच्छा खासा धन अर्जन करने वाली चीज़ आ रही है, मान प्रतिष्ठा सम्मान सभी चीज़ों में बहुत बड़ी वृद्धि है। लेकिन जीवन में ओवरऑल देखें तो उतार चढ़ाव कम ज़्यादा जैसा भी रहेगा, लेकिन जीवन में खुशियां बनी रहेंगी, जीवन में उत्साह बने रहेगा, ऊर्जा बनी रहेगी, और चाहे शारीरिक स्वास्थ्य है चाहे मानसिक स्वास्थ्य है, दुरुस्त रहेगा। छोटी मोटी चिंताएं, छोटा मोटा उतार चढ़ाव, छोटी मोटी कन्फ्यूजन सबके जीवन में रहती है और बराबर रहती है। चाहे कोई कितना भी भाग्यशाली पुरुष हो, चाहे खरबपति हो अरबपति हो, समस्याएं सबके जीवन में रहती है। ये मानव जीवन है। भगवान ने भी जब मानव जीवन में जन्म लिया है, उसके जीवन में भी समस्याएं रही है। इसीलिए ये नहीं कह सकते हैं कि जो है समस्याओं से रहित होगा, कोई व्यक्ति नहीं होता है। जो मैं बोल रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ, हथेलियाँ पढ़ रहा हूँ, क्या मेरे जीवन में समस्याएं नहीं आती हैं? क्या मेरे जीवन में कभी अभाव नहीं आता है? क्या हमेशा मेरे जीवन दिव्य रहा होगा? नहीं।
अपने अपने कर्म है, आपकी हथेली अत्यंत श्रेष्ठ है। अब यहाँ पे देखिएगा, एक तो रेखा इस तरह से जा रही है, एक रेखा इस तरह से जा रही है, ये रेखा इस तरह से हो रही है, यहाँ पे एक चिन्ह बन रहा है। ये आपको धार्मिक प्रवृत्ति का इंसान बना रही है। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, अध्यात्म के क्षेत्र में बहुत बड़े विस्तार और विकास को पाएँगे। दूसरी बात है, आपको यात्राओं का जो लाभ मिलता है जीवन में, या यात्राएँ जो करते हैं आप, मौके मिलते हैं, इसी के कारण है। और इसके नजरिया से देखें तो कहीं ना कहीं ये शनि की ओर देख रही है। कहीं ना कहीं धन की तरफ बहुत ज़्यादा जो है आपका मन जा रहा है वर्तमान में, केवल धन इकट्ठा करने की तरफ। ठीक है, धन में भी वृद्धि करेगी इस बात की और भी ये संकेत कर रही है। अब यहाँ पे आने वाले समय में एक त्रिकोण भी बना रहा है। राहु हर जगह से, राहु जैसे ज़्यादातर के जीवन में क्या परेशानियाँ खड़ी करता है, लेकिन कुछ समय बाद देखिएगा आपके जीवन में ये परेशानियाँ नहीं, आपको जो है फर्श से लेके अर्श की ऊंचाई पे पहुंचा देगा ये, हर चीज हर दृष्टि से। अभी पैसा जितना भी हो, आने वाले समय में देखिएगा पैसा आपको कैसा सेविंग करते हैं, क्यों कठिनाइयाँ होती हैं पता ही नहीं चलेगा। लेकिन अभी करियर और लक्ष्मी की रेखा इस प्रकार से है कि मानी एक अस्थायित्व नहीं है जिस तरह से होना चाहिए। तो इसके लिए क्या करना है, लक्ष्मी की पूजा करना और योग ध्यान क्रिया करना है। बहुत सरल। मस्तिष्क रेखा और हृदय, सॉरी, जीवन रेखा के बीच में गैप है जहां से शुरुआत है। स्वतंत्र विचारधारा का व्यक्तित्व है आपका। आप अपने मन के मालिक हैं, किसी के कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में बहुत ज़्यादा काम नहीं कर सकते हैं। स्वयं के निर्णयों पे चलने वाला व्यक्तित्व है आपका। लेकिन मैनेजमेंट की क्षमता बहुत अच्छी है। पुराने ढर्रे पे चलना, पुरानी सोच, घिसी पिटी चीज़ों पे चलना आपको अच्छा नहीं लगता है। नए आइडियाज के साथ आगे बढ़ना, नई सोच के साथ कदम पे कदम मिलाना आपको अच्छा लगता है। रिस्पॉन्सिबल व्यक्ति हैं, छोटी उम्र से ही रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाना अच्छा जानते हैं। लेकिन मंगल का प्राबल्य पड़ रहा है, ओवर कॉन्फिडेंस भी है। कई बार जल्दबाजी में तुरंत निर्णय ले लेते हैं, जिसके कारण पछताना भी पड़ता है। तो जो डिसीजन लेंगे वो थोड़ा सोच समझ कर लेंगे, मानी मंगल का प्राबल्य थोड़ा कम करेंगे, ये आपके ऊपर निर्भर है, आपको करना है। हथेली में अगर देखें अभी ये दूषित है, कोई न कोई सोच बनी रहेगी, कोई न कोई चिंता बनी रहेगी कुछ समय तक, इस बात का ये द्योतक है।
यहाँ पे अगर देखें, ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है इस उंगली की तरफ। धार्मिक भावनाएं आपके अंदर बड़ी मात्रा में है। ईश्वर के प्रति पूर्ण समर्पण की भावना है, बहुत बड़ा विश्वास है ईश्वर में। प्रतिकूल से प्रतिकूल प्रभाव क्यों ना पड़े, परिस्थितियां क्यों ना आए, ईश्वर से और अपने आराध्य के प्रति विश्वास बना रहेगा। दयालुता भी आपके मन के सुंदर से कोने में कहीं पे बैठा हुआ है। क्रूरता, निष्ठुरता नहीं आएगी। इसके लिए जगह नहीं है आपके दिल में, वो भर चुकी है, उसके लिए नहीं है। अच्छी चीज़ों से दिल भरा हुआ है और ये अच्छे परोपकार की भावना है। दयालु प्रवृत्ति का व्यक्तित्व है, दया भावना मन के अंदर है। अपने धर्म के प्रति, अपने जो है ईश्वर के प्रति पूर्ण विश्वास है, पूर्ण समर्पण है और इसका प्रभाव ताउम्र बना रहेगा गुरु कृपा से। इसका असर कहीं ना कहीं आपके परिवार को भी देखना पड़ेगा, उनमें भी बना रहेगा। कुछ ना कुछ आप उनको अच्छी चीज़ें, अच्छे संस्कार ही दे दे, लेकिन ये चीज़ देंगे। सीधी खड़ी है, किसी की तरफ नहीं झुक रही है। मेहनत करने में किंचित कोई कायरता नहीं है, बहुत ज़्यादा मेहनती है। जीवन का जो मूल तत्व है कि जब हम मेहनत करेंगे तभी जीवन में सफल होंगे और मेहनत ही सफलता की कुंजी है। बिना मेहनत के कोई योग नहीं बनता है, न व्यक्ति राजा बनता है न रंग बनता है। मेहनत से ही व्यक्ति जो है उत्तम से उत्तम पदवी, उत्तम से उत्तम श्रेणी प्राप्त करता है। ये आप जानते हैं और मेहनती हैं, कर्म में विश्वास रखने वाले व्यक्ति आप हैं। बहुत सुंदर चीज है। ये उंगली हल्की सी झुकी हुई दिखाई दे रही है इस तरफ, बहुत मामूली सा कर्व है। बहुत ज़्यादा इच्छा तो नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा हल्की है। है नाम और यश पाने की इच्छा कहीं ना कहीं है, सूर्य के नेचुरल गुणों के कारण। यहाँ पे बृहस्पति की उंगली से अगर देखा जाए, कंपेयर किया जाए, तो आप देखेंगे ये उंगली बड़ी है सूर्य की, लेकिन मिडिल फिंगर से छोटी है। अत्यंत श्रेष्ठ सूर्य के कारण रिस्क लेने की क्षमता है, सूर्य के कारण जोखिम उठाने की क्षमता है, और कहीं रिस्क लेने में, जोखिम उठाने में कोई हानि हो जाए तो गिर कर संभलने की क्षमता है। ये मति स्वभाव है।
और शास्त्र कहता है, जो हमारी बुक है वो कहती हैं, किताबें हैं वो कहती हैं कि बृहस्पति की उंगली से सूर्य की उंगली बड़ी हो और मिडिल फिंगर शनि की उंगली से छोटी हो, तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में यशस्वी होता है। आप यशस्वी होंगे, समाज में बहुत बड़ी मान प्रतिष्ठा यश पाने वाले, फेम पाने वाले लोगों में से एक होंगे। सफलता की प्राप्ति करेंगे अपने जीवन में। एक ऐसा समय आएगा जिसमें बहुत बड़े सफल व्यक्तित्व, सफल व्यक्ति कहे जाएंगे सूर्य के कारण, क्योंकि आपके इष्ट देव भी सूर्य है, इष्ट ग्रह, और इष्ट देव है भगवान विष्णु, जो मैंने बताया है। ये उंगली देखिए तो पूरी तरह से झुकी हुई है इसकी तरफ। धन कमाने की ललक बहुत ज़्यादा रहेगी कि किस प्रकार से अच्छा खासा धन अर्जन किया जाए, इकट्ठा किया जाए, कमाया जाए। इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुंच रही है, तो मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रख रखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, थोड़ी सी कम्युनिकेशन स्किल्स में गैप रह सकता है। मनी मैनेजमेंट में आगे नहीं रहेगा, क्योंकि ये अगर मनी ट्रायंगल एकदम स्पष्ट होता जाता है तो इसकी कोई कमी नहीं रहेगी। थोड़ा सा नाखून बढ़ा दें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अंगूठा देखें आप, स्पष्ट बता रहा है, एक सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाले हैं आप, और केवल चाह नहीं रखते हैं, सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील भी हैं, हर समय प्रयत्न करते रहते हैं। ये आपका ये बता रहा है सुंदर, और ऊपर की ओर लगातार रेखाएं जा रही हैं। आने वाले समय में बहुत बड़ी सफलता अर्जित करेंगे, और विशेषकर 48 से लेकर चौवन वर्ष के बीच में जो सफलता निखर कर आएगी वो अत्यंत श्रेष्ठ अवस्था की होगी। ये यहाँ पे आपकी हथेली कह रही है। अब यहाँ पे अगर हम देखते हैं, यहाँ पे इस तरह से रेखाएं जाती हुई दिखाई दे रही हैं, आप देख रहे हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे तो वर्ग का चिन्ह बन रखा है। किसका प्रभाव पड़ रहा है? मंगल का। जैसे ये स्पष्ट होता जाएगा, आपको निश्चित रूप से अचल संपत्ति का लाभ मिला, मिलेगा। आप उसको भुना सकते नहीं भुना सकते, आपके ऊपर निर्भर करेगा। अपने देश नहीं दूसरे देश से भी धन कमाएंगे। कुबेर रेखा कह रही है। दो रेखाएं जा रही हैं सूर्य के पर्वत पे। पुत्र का सुख मिलता है व्यक्ति को, अचल संपत्ति का सुख मिलता है व्यक्ति को, यश मिलता है व्यक्ति को। कब मिलेगा? जब राहु जो है सूर्य से अड़तालीस से लेकर चौवनवें वर्ष के बीच में मिलन कर लेगा तो पुत्र का सुख, यश की प्राप्ति, विपुल संपत्ति का सुख निश्चित तौर पे मिलेगा। सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा। यहाँ पे देखें, ये एकदम सुंदर स्थिति में है और इसमें वर्टिकल लाइनें हैं। अपने कार्य के प्रति जुझारूपन है। जिस कार्य को हाथ में लेते हैं, जब तक उस कार्य को पूरा नहीं करते हैं तब तक छोड़ते नहीं हैं। स्पष्ट रूप से सुंदर अवस्था में विकसित है। ये हमारे जीवन में किस लिए जाना जाता है? आकर्षण के लिए। हमारे व्यक्तित्व को ऐसे बनाता है कि दूसरा हमारी तरफ आकर्षित हो जाए। सौंदर्य के लिए, जो सुंदरता हमारे जीवन में होती है, चाहे तन की हो चाहे मन की हो, इसके लिए ये पर्वत जाना जाता है। वासना समझ गए हो, प्रेम, इसके महत्व को ये दिखाता है। ये पर्वत विपरीत के प्रति जबरदस्त आकर्षण पैदा करता है। हर कार्य ऐसा व्यक्ति औरों के बजाय बहुत नाजुकता से करता है, बड़ी खूबसूरती के साथ करता है। ऐसा व्यक्ति जो भी होता है जिसका शुक्र बलवान हो, दयालु होते हैं, उदार दिल वाले होते हैं, खुले दिल से खर्च करने वाले भी होते हैं। इस प्रकार से ये यहाँ पे बता रहा है। लेकिन इसमें बहुत सारी रेखाएँ ऊपर की और वर्तमान में जारी है। क्या बता रहा है? किसी एक चीज को लेके बहुत ज्यादा सोच रहे हैं डीपली उसमें, और चिंता का भाव भी उसमें आता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आचार्य बृहस्पति थोड़ा नीचे की तरफ झुक रहे हैं, परिवार को लेके कुछ चिंताओं को बता रहा है वर्तमान में, और यहाँ पे साधारण अवस्था में बैठ गए हैं। ये ठीक है अपनी अवस्था में। जब ये भी भव्य अवस्था में आ जाएँगे तो ये अपना फल ज्यादा प्रदान करेगा। क्या करना है आपको? बृहस्पति को भव्य करना है। किस रूप में भव्य करेंगे? अरे भाई, भगवान विष्णु की ही पूजा करनी है, वही आपके जो है आराध्य देव हैं। और गुरु, जब आराध्य देव की पूजा करेंगे तो गुरु अपने आप पुष्ट होंगे। फिर क्या होंगे? सेकंड आचार्य तो ठीक है, ये अपना फल ज्यादा प्रदान करेंगे। इनके पुष्ट होने से इसका फल मिलेगा, इसके पुष्ट या अपुष्ट होने से नहीं मिलेगा। इनके पुष्ट होने से आपको इनका फल मिलेगा। क्या होगा? जिस तरह से ये जो है ये पुष्ट और सुंदर स्थिति में, बेहतर स्थिति में है, मजबूत स्थिति में है, आपके पास आने वाले समय में ग्लैमर होगा। जितना ये पुष्ट होते जाएँगे उतना इनका फल मिलेगा, चमक होगी उतनी, नाम और यश होगा, या यकीन मानेगा चकाचौंध रहेंगे।
जहां तहां नाम हो जाएगा, ग्लैमर को अट्रैक्ट करता करेगा, ग्लैमर होगा, चमक हो जाएगी। और क्या चाहिए? सुख का सारा पार्ट तो इनके ऊपर है। हर प्रकार के सुखों का भोग ऐसा व्यक्ति करता है, चाहे वो शारीरिक सुख हो, चाहे वो दाम्पत्य जीवन का सुख हो, चाहे वो मानसिक सुख हो, चाहे वो लग्जरियस का सुख हो, चाहे वो अल्ट्रा लग्जरियस का सुख हो, चाहे धन का सुख हो, सब इन्हीं के ऊपर है। यहाँ पे निम्न मंगल, उच्च मंगल आपका अत्यंत श्रेष्ठ अवस्था में है। प्राक कर्म की कोई कमी नहीं है और न कभी होगी। एनर्जेटिक स्वभाव आपका हमेशा बना रहेगा, एनर्जी से भरपूर। विषम से विषम परिस्थिति क्यों ना आ जाए, परिस्थितियों से भागेंगे नहीं, उसका मुकाबला करेंगे और सॉल्यूशन ढूंढने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे अगर देखें ऊपर की ओर कुछ रेखाएं हैं, अच्छी राइटिंग स्किल्स के साथ साथ लीडरशिप की क्वालिटी को बता रहे हैं। नीचे की तरफ रेखाएं हैं, आध्यात्मिक की रेखाएं हैं। अध्यात्म में भी व्यक्ति बहुत श्रेष्ठ है और उसमें वर्ग भी बन रहा है, चतुष्कोण। इस प्रकार से नॉलेज अर्जन करेंगे कि उसकी टीचिंग तक दे सकें। और नौकरी कर रहे होंगे तो जैसे जैसे ये स्पष्ट होता जाएगा उच्च पद की प्राप्ति होगी। हाँ, अभी इस स्थान को देखें, थोड़ा सा जो है साधारण अवस्था में यहाँ पे धन के ग्रह अभी बैठे हुए हैं और इस अवस्था में थोड़ी सी वर्तमान में साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, थोड़ा सा सामान्य व्यक्तित्व देते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन फिर भी हंसमुख स्वभाव रहेगा। देखा जाए तो दयालु रहेंगे, परोपकार की भावना भी रहेगी। आर्थिक पक्ष बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं है कि एकदम जो है छलांग लगा लेंगे, लेकिन ठीक ठाक रहेगा। हाँ, यश की प्राप्ति के लिए, अपने कार्यों में विस्तार पाने की प्राप्ति के लिए मन में बहुत ज़्यादा झुकाव बना है। स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाले व्यक्ति हैं, इसको ठीक करना है। ये भी ठीक है, ये किसी प्रकार की कोई जो है, ये देखिएगा, ये भी अत्यंत श्रेष्ठ है। बुद्ध भी बहुत अच्छा है और रेखाएं जा रही हैं इसमें, ये रेखाएं ऊपर की ओर जा रही हैं। ऐसा व्यक्ति सेवा भावी के गुण लिए हुए होता है। ऐसा व्यक्ति जो व्यापारिक गुण है, व्यापारिक समझ है उसकी बहुत अच्छी होती है। अपने को व्यक्त करने की क्षमता रखता है। वाणी की शक्ति श्रेष्ठ होती है। एक लाइन में अपनी पूरी बात बता देगा और कहाँ पे क्या बोलना है, किस प्रकार से बोलना है, किसके सामने कौन सी बात रखनी, कब रखनी, क्या श्रेष्ठ समय ये जानता है। और मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में ऐसा व्यक्ति माहिर होता है। सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है, इस चीज को ये व्यक्ति अच्छी तरह से जानता है।
और व्यापारिक गुणों में बहुत बढ़ोतरी ऐसा व्यक्ति पाता है। एक से ज़्यादा भाषाओं का ज्ञाता भी ऐसा व्यक्ति होता है। चंद्रमा, यात्राएँ अच्छी खासी हैं, लेकिन यहाँ पे अनबैलेंस हो रहा है वर्तमान में। कुछ ना कुछ डीपली सोचते रहते हैं, जिसके कारण कभी-कभी मानसिक चिंता बढ़ जाती है। ऐसे में जो क्रिएटिविटी है कभी-कभी उतनी नहीं रहती जितनी रहनी चाहिए। कभी-कभी इमोशनली तत्व आ जाता है, मन कभी अच्छा नहीं रहता है। क्या करना चाहिए? ये मन का मालिक है, इसका उपाय करना चाहिए। भगवान शंकर की भक्ति करो बस। बाकी जो चीज़ें हैं वो तो मैं आपको व्हाट्सएप पे लिख के दे दूंगा और ऑडियो के माध्यम से भी दे रहा हूँ। कुल मिला के बात करें, चीज़ें बहुत बेहतरीन हैं, लेकिन थोड़ा सा समय का इंतज़ार करना है और कुछ उपाय दे रहा हूँ, उनको प्रॉपर तरीके से करना, निश्चित ही जीवन में सफलता आपकी है, है, है। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।